नमस्कार, आप देख रहे हैं स्पेशल रिपोर्ट न्यूज रूम से आपके साथ मैं हूं अंजना ओम कश्यप। कांग्रेस पार्टी को जितना नुकसान विरोधी पार्टी के नेता नहीं पहुंचाते, उतना नुकसान, बल्कि कहिए उससे कहीं ज्यादा नुकसान उन्हीं के पार्टी के मणिशंकर अय्यर, shashi tharoor पहुंचा देते हैं। shashi tharoor ने जवाहरलाल नेहरू पर लिखी अपनी किताब के विमोचन पर कह दिया कि ये नेहरू का योगदान है कि आज देश में एक चाय वाला प्रधानमंत्री बन गया है। विवाद तो होना ही था।
Strengthen and empower our people.
So if today we have a chaiwala as Prime Minister, it's because Nehruji made it possible to create the institutional structures through which any Indian can aspire to and rise to the highest office in the land.
विधानसभा की चुनावी फिजा में shashi tharoor की ये लूज बॉल मिली तो बीजेपी ने इस पर लंबा शॉट खेलने में तनिक भी देर नहीं लगाई।
देखिए, कांग्रेस पार्टी जब सरकार में थी तो हर दिन हिट विकेट हुआ करती थी, अब विपक्ष में आकर के नो बॉल में लगी हुई है। और ये जिस तरह की अनगाइडेड एक्सपायर मिसाइल्स हैं, ये अनगाइडेड एक्सपायर मिसाइल कांग्रेस का ही बंटाधार कर रही है, किसी और का नहीं कर रही।
मौका था shashi tharoor की पंडित जवाहरलाल नेहरू पर लिखी किताब Nehru the invention of India के विमोचन का।
Uh, the phenomena is coming out of the closet. Yes, Nehru, the invention of India. Thank you so much for doing the honors.
वहां यूपीए की चेयरपर्सन सोनिया गांधी भी मौजूद थी। shashi tharoor ने माइक संभाला, नेहरू की तारीफ में कसीदे कढ़े तो ये भी बोल गए कि आज अगर कोई चाय वाला देश का प्रधानमंत्री बना है तो इसके पीछे वजह नेहरू ही है। shashi tharoor की ये खौलती चाय कांग्रेस के अरमानों पर पड़ गई।
So if today we have a chaiwala as Prime Minister, it's because Nehruji made it possible to create the institutional structures through which any Indian can aspire to and rise to the highest office in the land.
हर चीज को कांग्रेस वाले केवल नेहरू, इंदिरा, राजीव, सोनिया जी और राहुल गांधी यहां तक ही लाते हैं। एक घराने के बाहर उनकी देश की सोच ही नहीं है। यही परिवर्तित करती है और इसलिए आज मोदी जी जनता के आशीर्वाद से यहां है और यही जनता लोकतंत्र की सबसे बड़ी ताकत है जो संविधान सभा ने दिया देश को।
मां को इसलिए गुस्सा आता है कि बेटा रह गया और बेटे को गुस्सा इसलिए आ रहा है और ये चाय वाला।
ये chaiwala बैठ गया।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद को कई मौकों पर chaiwala कह चुके हैं। बीजेपी के दिग्गज नेता भी प्रधानमंत्री मोदी की शान में बचपन में उनके चाय बेचने की बात की खूब मार्केटिंग करते रहे, लेकिन जब जब कांग्रेस ने उनके चाय बेचने वाला मुद्दा उठाया तब तब उसे मुंह की खानी पड़ी। दो हज़ार चौदह लोकसभा चुनाव में कांग्रेस नेता मणिशंकर अय्यर ने मोदी के चाय बेचने को लेकर जो कमेंट मारा वो कांग्रेस के जी का जंजाल बन गया।
narendra modi कभी भी देश के प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे, नहीं बनेंगे, नहीं बनेंगे। लेकिन यहां आकर चाय का वितरण करना चाहते हैं तो हम उनके लिए कुछ जगह बना रखते हैं।
मणिशंकर अय्यर ने मोदी के लिए चाय की गुमटी खुलवाने की बात कही थी। बीजेपी ने इसे मुद्दा बना लिया था। मणिशंकर के उस बयान के बाद चुनाव का रुख बदल गया था। कांग्रेस दो हज़ार चौदह लोकसभा चुनाव में औंधे मुंह गिर पड़ी। अब shashi tharoor ने चुनावी मौसम में चाय वाले का मुद्दा उठाया है। बीजेपी कह रही है कि अंजाम वही होगा जो दो हज़ार चौदह में हुआ था।
कितना दुखद विषय है और कितना अहंकार है कांग्रेस पार्टी में। आज उन्नीस से पहले ये बौखलाहट ही है जो shashi tharoor इस प्रकार का बयान पुनः दे रहे हैं। मैं याद दिलाऊं, ये वही shashi tharoor है जिन्होंने आम आदमी को कैटल क्लास कह के संबोधित किया।
shashi tharoor ने सोचा भी नहीं होगा कि उनके चाय वाले का बयान कांग्रेस को इतनी बुरी तरह फंसा देगा। थरूर ने सफाई दी, बोले कि उनके कहने का गलत मतलब निकाला गया।
मेरा मतलब ये था कि सामान्य व्यक्ति भी देश के सर्वोच्च पद पर पहुंच सकता है। ये लोकतंत्र की महानता है। मेरा मकसद किसी की छवि को नुकसान पहुंचाना नहीं था।
कहते हैं कि तीर कमान से और बात जुबान से निकल जाती है तो वो वापस नहीं आती। shashi tharoor कभी आर एस एस तो कभी बीजेपी पर खूब तीर छोड़ते रहे, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर बयान का ये तीर वापस आकर थरूर को ही लगा है। बीजेपी के लोग चाय की ये तासीर आसानी से ठंडी नहीं होने देंगे।
Out of the closet. Yes, Nehru, the invention of India.
Paulami और अभिषेक आनंद के साथ Himanshu Mishra, Delhi, Aaj Tak.
Thank you so much for doing the honors. Let's have a huge, huge come on. We can hear it louder.